हेलो फ्रेंड, आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Bihar Police अवर सेवा आयोग की तरफ से दरोगा का यहाँ पर वैकेंसी आपको निकाला गया था और उसका एग्जामिनेशन 26 दिसंबर 2021 को हुआ था। अब जहाँ पे इसका जो रिजल्ट है वो जारी हो चुका है कट ऑफ के साथ में। तो हम बात करने वाले इस वीडियो के अंदर कितने बच्चे का सिलेक्शन जो है मेंस एग्जाम के लिए किया गया है और कट ऑफ जो पीटी में कितना गया था। तो चलिए वीडियो को आप शुरू करते हैं। जैसा कि यहाँ देख सकते हैं 26 दिसंबर को एक एग्जामिनेशन हुआ था, जहाँ पे छः लाख आठ हज़ार सात सौ छत्तीस बच्चों का एडमिट कार्ड को यहाँ पे जारी किया गया था दो पाली के अंदर। जहाँ पे देख रहे हैं पहले पाली के यानी फर्स्ट शिफ्ट के अंदर जो डाटा दिया हुआ है तीन लाख तैंतालीस सौ छिहत्तर बच्चे का सिलेक्शन जो है एडमिट कार्ड को जारी किया गया था और जिसमें कि दो लाख तेईस हज़ार सात सौ पैंतीस बच्चे यहाँ पे यहाँ पे शामिल हुए थे। उसी प्रकार से अगर बात करें फर्स्ट शिफ्ट के अंदर का बच्चे का यहाँ पे देख सकते हैं छियासी सौ बारह बच्चे का यहाँ पे रिजेक्ट हुआ था फॉर्म को, टोटल यहाँ पे बताया गया। उसी प्रकार से सेकेंड शिफ्ट के बारे में बताया गया है कि सेकेंड शिफ्ट में तीन लाख कुछ बच्चे यहाँ पर आए थे और यहाँ पर सात हज़ार नौ सौ पंचानवे बच्चों का यहाँ पे रिजेक्ट किया गया फॉर्म को। उसी प्रकार से हम बात कर लेते हैं तो टोटल नंबर ऑफ सीट इसमें कितनी है, तो आपको पता होगा उन्नीस सौ अंठानवे यानी कि दो हज़ार के लगभग सीट जो है वो आपका दरोगा के लिए था। और सर्जेंट के लिए यहाँ पर देखेंगे तो सर्जेंट के लिए यहाँ पर दो सौ पंद्रह पोस्ट था। और वहीं फीमेल की बात करते हैं, फीमेल सर्जन में छिहत्तर सीट था और दरोगा के अंदर छः सौ तिरासी सीट जो महिलाओं का यहाँ पे आरक्षण किया गया था। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पर जो यहाँ पे कट ऑफ जारी किया गया है वहाँ पे देख सकते हैं मार्क और परसेंटेज, यानी कितने मार्क्स पे उठाया गया और परसेंटेज कितना है। अगर हम बात करें मेल कैंडिडेट की सबसे पहले तो जनरल कैटेगरी एक सौ तेईस नंबर गया है कट ऑफ, जिनका उसका परसेंटेज है जिस 61.5। अगर यानी कि 200 नंबर का एग्जामिनेशन हुआ है तो उसमें 123 नंबर का यहाँ पर क्या बच्चों का रिजल्ट हुआ, जिसमें इकसठ पॉइंट पाँच परसेंट उसका कट ऑफ बना है। यानी कि कह सकते हैं हंड्रेड क्वेश्चन के अंदर जो 62 क्वेश्चन जो बच्चे बना के आए होंगे वो जनरल कैटेगरी वाले का, उनका यहाँ पर रिजल्ट हो गया होगा। अगर वही फीमेल की बात करते हैं तो जो फीमेल में जो 50 क्वेश्चन लगभग मार के आई है उनका यहाँ पर रिजल्ट सही सही इसको मारी होगी तो उनका रिजल्ट हो गया होगा। वही अगर ई डब्ल्यू एस की बात करते हैं तो जो बच्चे 114 नंबर या कह सकते हैं 58 क्वेश्चन टच किए होंगे मेल के अंदर, उनका यहाँ पर रिजल्ट जारी हो, हो गया होगा। और फीमेल में जो बच्चे इकतालीस नंबर लाए होंगे सही सही तो उनका यहाँ पर रिजल्ट हो गया होगा, यानी इकतालीस क्वेश्चन सही सही किए होंगे तो उनका रिजल्ट हो गया होगा। अगर वहीं बीसी की बात करते हैं यानी कि बीसी क्रीमी लेयर की बात करें तो 116 नंबर कट ऑफ गया है, जहां पे 58.2 यहाँ पे उसका परसेंटेज पे उठाया गया, यानी कि जो बच्चे उनसठ क्वेश्चन सही सही करके आए होंगे जो बीसी में तो उनका यहाँ पर रिजल्ट हो गया होगा। अगर वही फीमेल की बात करते हैं, जो फीमेल में 43 क्वेश्चन सही टच कर ली होंगी उनका यहाँ पर रिजल्ट हो गया होगा। ईबीसी की बात करते हैं तो 113.2 यानी कि 56 यानी 57 क्वेश्चन जो भी सही सही किए होंगे लड़का में उनका यहाँ पर रिजल्ट हो गया होगा। अगर वही बात करते हैं फीमेल के लिए तो जो लड़की 35-36 क्वेश्चन टच किए होंगे सही सही उनका यहाँ पर रिजल्ट हो गया होगा। वही प्रकार से एससी का भी देख सकते हैं, जो लड़क जो लड़का इक्यावन नंबर जो एससी में लाए होंगे उनका यहाँ पर रिजल्ट हो गया होगा। अगर वही एससी फीमेल की बात करते हैं तो जो भी लड़की एससी में जो है तीस क्वेश्चन टच कर दिए होंगे तो उनका यहाँ पे रिजल्ट हो गया होगा। अगर हम एसटी की बात करते हैं तो यहाँ पर जो भी लड़की जो भी लड़के छप्पन नंबर सही सही क्वेश्चन टच कर दिए होंगे, उनका रिजल्ट हो गया होगा। अगर वहीं फीमेल की बात करते हैं, जो फीमेल उनचालीस क्वेश्चन सही कर दिए होंगी, उनका एसटी में रिजल्ट हो गया होगा। उसी प्रकार से बीसी वुमेन की बात करते हैं तो जो भी उनचालीस क्वेश्चन सही करके आए होंगे, बीसी वुमेन जो भी है, उनका यहाँ पर रिजल्ट हो गया होगा। तो यहाँ पे फ्रीडम फाइटर का भी दिया गया है कि मेल के अंदर जो तैंतीस नंबर यानी तैंतीस क्वेश्चन जो भी सही सही टच किए होंगे, सही करके आए होंगे, उनका यहाँ पर रिजल्ट हो गया होगा। वहीं पर अगर बात करते हैं फीमेल का, तो जो भी फीमेल के अंदर थर्टी थ्री क्वेश्चन जो भी टच किए गए हैं, उनका भी यहाँ पर रिजल्ट हो गया होगा। तो इस प्रकार से सैंतालीस हज़ार नौ सौ बच्चों का यहाँ पर सिलेक्शन जो है आपका मेंस के लिए किया गया है। तो मैंने आपको यहाँ पर कट ऑफ बता दिया कि कितना कट ऑफ गया है। अगर बात कर लें कि मेंस का एग्जामिनेशन कब तक होने का चांस है, तो ध्यान रखिएगा कि Bihar Police का जितना भी वैकेंसी निकलता है या दरोगा एग्जामिनेशन जो होता था, इसके अंदर कम से कम तीन महीना आपका मेंस के एग्जामिनेशन के लिए चला जाता है। अब इसका प्रूफ मैं कैसे बोल रहा हूँ तीन महीना का एग्जामिनेशन डेट चला जाएगा, तो आपको चलिए मैं पुराना जो इसका नोटिफिकेशन जारी था मैं उस पर आपको लेकर चलता हूँ। जहाँ पे देख सकते हैं ये जो वैकेंसी है ये भी अब Bihar Police का दरोगा का ही वैकेंसी यहाँ पे था। जहाँ पे नीचे को आइएगा तो देखिए इसका एग्जामिनेशन जो पीटी का हुआ था, इसका एग्जामिनेशन पीटी का 22 दिसंबर 2019 को हुआ था, जहाँ पे आपका रिजल्ट जो जारी था वो 28 जनवरी को हो चुका था। ठीक है, 28 जनवरी का एग्जामिनेशन जिसका जारी हुआ था और मेंस का एग्जामिनेशन डेट यहाँ दिया गया था 26 अप्रैल 2020। यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि 26 अप्रैल 2020 को यहाँ पे आपका मेंस का एग्जामिनेशन था। अभी किसी कारण के चलते ये पोस्टपोन्ड हो गया था, लेकिन आपको तीन महीना पक्का टाइम दिया जाएगा मेन पीटी के रिजल्ट के होने के बाद से। तो आपको तीन महीने का टाइम है, आप यहाँ पे तैयारी कर लीजिए कि आपका एग्जामिनेशन मेंस में अच्छी तरह अच्छे से हो जाए और आपका सिलेक्शन जो है फाइनल के लिए पीटी के लिए हो जाए। तो इस प्रकार से मैंने आपको बता दिया तीन महीने का आपको टाइम मिलेगा और आपका पीटी का कट ऑफ भी पार कर लिए, बहुत अच्छी बात है। और यहाँ पे मेंस का कट ऑफ भी पार करने के लिए आपके लिए बेस्ट ऑफ लक। आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.